Hello guys, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. So dream of 1.5 billion people has been shattered. India is out of the World Cup qualifying round 3 race and जिस तरह से हुआ वो और ज़्यादा यहाँ पे आपको क्या बोलते हैं कि दुख देता है। बट सबसे पहले यहाँ पे मैच के बारे में बात करेंगे। सो कतार ने यहाँ पे मैच की शुरुआत ज़बरदस्त की थी। फर्स्ट 15-20 मिनट में दे वर ब्रिलियंट, एक दो बेहतरीन चांस बने, बट वहाँ पे गुरप्रीत सिंह संधू का एक बेहतरीन सेव आया, मेहताब का एक बेहतरीन ब्लॉक आया था, अदरवाइज वहाँ पे स्कोर लाइन वन नील हो जाती। बट उसके बाद जो यहाँ पे ट्वेंटी मिनट से फोर्टी फाइव मिनट तक, जो ये ट्वेंटी फाइव मिनट का जो ये टाइम है, इसमें आई थिंक इंडिया ने अभी रिसेंट टाइम की अगर आप देखें तो बेस्ट फुटबॉल खेली। आई थिंक जिस तरह से प्लेयरों ने वहाँ पे स्टेप अप किया एंड वो गोल भी आया चांगते का, that was a brilliant goal. आप देखें कि ब्रेंडन का वो बेहतरीन पास, और उससे पहले भी ब्रेंडन के जो थ्रू पासिस थे दे वर एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। तो I think that's what quality Brandon brings I would say. And Rahim Ali ने भी आई थिंक बेहतरीन एफर्ट्स डाले उसी के दौरान। मनवीर ने भी एक चांस यहाँ पे क्रिएट किया था जिस पे रिबाउंड पे चांगते ने मिस भी किया। देन यहाँ पे बाकी प्लेयरों ने भी काफ़ी ज़्यादा एक इंटेंसिटी वाइज यहाँ पे स्टेप अप किया था। एंड फर्स्ट हाफ तक यहाँ पे जब फर्स्ट हाफ की विसल बजी तब तक स्कोर लाइन था वन नील, सारी चीज़ें इंडिया के फेवर में चली गई थी। कतार अंडर प्रेशर आ गया था। जैसी शुरुआत की उन्होंने की थी उसके बाद जिस तरह से इंडिया ने बाउंस बैक किया फर्स्ट हाफ में, तो उससे काफ़ी ज़्यादा वो प्रेशर में भी थे। एंड उसके उसी के चलते उन्होंने आप देखें कि सेकंड हाफ के स्टार्टिंग में ही तीन बड़े चेंजेस किए थे। एक उनके कीपर को चेंज किया था एंड दो यहाँ पे बाकी प्लेयर को उन्होंने चेंज किया था, क्योंकि उनको भी पता था कि India is dominating the game, चाहे भले ही उनके पास पोजीशन ज़्यादा रहा हो, चांसेस उन्होंने क्रिएट किए हो, बट इंडिया ने कहीं ना कहीं कंट्रोल कर लिया था। बट आई थिंक जो सेकंड हाफ हमने खेला, that's where we lost the you can say कि द गेम एंड एवरीथिंग। उसमें ऑब्वियसली वो जो कंट्रोवर्शियल डिसीजन था सेवेंटी थर्ड मिनट पे जो कतार को इक्वलाइजर आया, that was absolutely daylight robbery, उसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। एंड आई थिंक एक चीज़ यहाँ पे काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि you how to play to the whistle. I think वो कहीं ना कहीं हमारे प्लेयरों की थोड़ी सी मैं मिस्टेक मानूंगा कि जब तक रेफरी विसल नहीं बजाता तब तक आप ये मत मानिए कि भाई यहाँ पे ये फाउल हो चुका है। सो वो कहीं ना कहीं हमारी ओर से गलती थी, but I think that that was a clear cut robbery I would say, उसमें कोई यहाँ पे डिस्कशन बनता नहीं है। एंड उससे पहले जो सिक्सटी फोर्थ मिनट पे जो दो सब्सटीट्यूशन थे यहाँ पे सहल अब्दुल समद एंड लिस्टन कोलासो के, वो भी मेरे को समझ में नहीं आए कहीं ना कहीं कि भाई इस तरह के मतलब सब्सटीट्यूशन जब आपके रहीम अली एंड ब्रेंडन बेहतरीन खेल रहे थे एंड आपकी अप्रोच सेकंड हाफ में ये थी कि भाई हमको फोर्टी फाइव मिनट यहाँ पे होल्ड अप करके जाना है, जो कि गलत अप्रोच थी, क्योंकि you can't hold up for forty five minute. जब पर्टिकुलरली आप वन नील की लीड्स के साथ हो तब आप इस स्ट्रेटेजी के साथ जाओगे तो ऑब्वियसली वो कंसिडर करोगे। बट उस गोल के चलते यहाँ पे जो सेवेंटी थर्ड मिनट के ऊपर वो गोल आया, उसके बाद सारी चीज़ें कतार के तरफ यहाँ पे मोमेंटम शिफ्ट हुआ। देन अगेन 83 मिनट में तो उन्होंने बेहतरीन गोल मारा भाई उनके अल रबी ने, I think that was a brilliant finish. And उसके बाद एटी थर्ड थर्ड मिनट पे जब वो यहाँ पे या फिर 85 मिनट पे जो सेकंड गोल आया, उसके बाद तो मैच खत्म ही होगा। फिर तो हमारे प्लेयर बिल्कुल ही यहाँ पे क्या बोलते हैं कि क्लूलेस हो गए और हेडलेस चिकन की तरह यहाँ पे भाग रहे थे। फिर तो कोई उम्मीद ही नहीं थी कि हम यहाँ पे इवन इक्वलाइजर भी मार सकते हैं दूसरा गोल का। So that's how match spanned out, जिसमें इंडिया ने एक यहाँ पे कैरेक्टर दिखाया है उससे। एंड uh, कुछ अगर यहाँ पे igor stimac की ओर से सब्सटीट्यूशन बेटर होते सारे उनके सब्सटीट्यूशन I would say कि बैकफायर किए इस मैच में। उन्होंने सेकंड हाफ है जो उसका वो गेम रीडिंग आई थिंक मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं उसका गलत साबित हुआ। जिस तरह से मैंने बोला कि भाई आप कंप्लीटली आप यहाँ पे क्या बोलते हैं डिफेंसिव अप्रोच के साथ गए थे, क्योंकि बैक फाइव के साथ आप सेकंड हाफ में आपने आपने खेलने की कोशिश की। एंड uh, उस उस uh, क्या बोलते कि उस रेफरी की मिस्टेक ने यहाँ पे पूरा ही क्या बोलते कि आपका गेम तमाम कर दिया। बट ये अगर ओवरऑल सिनेरियो देखें तो यहाँ पे उससे ये नहीं बोल सकते कि आपका यहाँ पे वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में जो जाने का सपना था वो एक, एक वही डिसीजन के चलते यहाँ पे क्या बोलते कि नहीं हो पाया। क्योंकि अगर आप लार्जर पिक्चर को देखें पिक्चर को देखेंगे तो यहाँ पे अफगानिस्तान के सामने जो हमने होम पे मैच हारा, दैट वाज द रीजन कि we are not into the round three to be honest guys, क्योंकि वही डिफरेंस है। कुवैत ने यहाँ पे छः पॉइंट अफगानिस्तान के सामने हासिल किए, हमने सिर्फ एक। हमको छः पॉइंट भी नहीं चाहिए थे, वो होम वाला गेम अगर हमने यहाँ पे तीन पॉइंट ले लिए होते, वी वुड हैव बीन यहाँ पे क्या बोलते कि into the round three easily. And हमने एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिस कर दी है, उसमें कोई यहाँ पे डिनाई नहीं है। तो ये मैच की बात हमने की। अब ओवरऑल राउंड टू का हम यहाँ पे कैंपेन अगर आप देखें तो there were lots of chances जो इंडिया को मिले थे, बट हमने जैसे मैंने बोला कि हमने अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार के उन चांसेस को यहाँ पे गवाया है। उसमें आप किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि रेफरी की वजह से, रेफरी की वजह से आप इस मैच में यहाँ पे I would say कि तीन पॉइंट नहीं, बट आपको एटलीस्ट आप ड्रॉ डिजर्व करते थे इसमें, क्योंकि वो अगर गोल नहीं होता तो मे बी एक गोल तो आई आ ही जाता, क्योंकि आप डिफेंसिव जा रहे थे। एंड कतार ने ऐसा नहीं कि भाई सेकंड हाफ में वही एक चांस उनसे बना था, दे क्रिएटेड सम और मोर you can say कि अदर बेटर चांसेस। तो उस मैच में I would say कि उसी मैच के uh, उसी डिसीजन के चलते आपने एक पॉइंट लूज किया, बट सामने कुवैत ने जीत लिया था, तो अगर आप यहाँ पे ड्रॉ भी करते तब भी कोई चांस नहीं बनता था। बट ओवरऑल अगर आप राउंड टू का कैंपेन देखें तो इंडिया है, इंडिया को इतने चांसेस मिले और हर एक चांस को आपने गवाया। कुवैत के सामने जो आपने पहला ही मैच अवे में जाके ड्रॉ कर दिया था, वही आपके लिए सबसे बड़ा यहाँ पे क्या बोलते हैं कि पॉजिटिव रिजल्ट था। उसके बाद जस्ट आपको अफगानिस्तान वाले दो मैचेस में इवन चार पॉइंट भी मैनेज कर लिए होते आपने, then you will be into the round three, but unfortunately वो हम नहीं कर पाए। एंड इस इससे easiest group I don't think so कि हमें मिलने वाला था कभी। एंड अट्ठारह टीमें यहाँ पे क्वालिफाई कर रही थी, आपके वहाँ से गोल्डन अपॉर्चुनिटी बना था, लेकिन unfortunately we lost it, we lost it, we lost it. And I think Qatar की आप देखिए कि अंडर ट्वेंटी थ्री टीम आपको सामने मिली। आप देखिए कितना हमको फेवर मिले हैं। एक रेफरी के डिसीजन को हम यहाँ पे एट द मोमेंट यहाँ पे क्या बोलते ब्लेम कर रहे हैं, बट एक कुवैत के सामने वो क्लियर कट पेनल्टी नहीं दिया गया, अदरवाइज कुवैत वहाँ पे जीत जाता तो यहाँ पे इस मैच का कुछ भी रिजल्ट आता, हम यहाँ पे गए थे। दूसरा यहाँ पे कतार की अंडर ट्वेंटी थ्री टीम खेल रही थी, तो इससे बड़ा अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो नहीं सकता था। कतार ने आपको ऐसे स्टेडियम में मैच खिला रहे थे अवे में कि जहाँ पे इंडिया ने इससे पहले ड्रॉ किया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पे अफगानिस्तान की बी सी टीम खेल रही थी। आप देखिए जब हमारे हमारे सामने वो खेले तो यहाँ पे कुछ प्लेयर तो इवन लीग भी नहीं वो खेलते, ऐसे प्लेयर को यहाँ पे उन्होंने लेके आए थे, वो हम हमसे यहाँ पे हम होम पे हमको हरा हरा के चले गए। सो इतने सारे इंडिया को चांसेस मिले, but we you can say कि हम उस उन उन उनमें से किसी एक भी चांस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं यूटिलाइज नहीं कर पाए, and that's why we are not into the round three. So इसका ऑब्वियसली ब्लेम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ पहला जो ब्लेम है फॉरमोस्ट वो यहाँ पे igor stimac को जाएगा, क्योंकि कोई कोई भी कोच को लाते हो यहाँ पे आप आप एक ऑब्जेक्टिव सेट करते हो। पाँच साल यहाँ पे igor stimac को दिए गए तो उसमें ऑब्जेक्टिव सेट किए गए थे ना कि भाई एशियन कप qualifierss आप खेलेंगे तो उसमें क्वालिफाई करवाना है, देन एशियन कप में आपकी अच्छी परफॉर्मेंस होनी चाहिए, वर्ल्ड कप qualifierss में आपकी अच्छी परफॉर्मेंस होनी चाहिए, एटलीस्ट राउंड थ्री तक जाना। मैं ये नहीं बोल रहा कि उसके उसके आगे बढ़ जाए। तो आपने igor stimac के अंदर दो यहाँ पे वर्ल्ड कप qualifierss खेले, दोनों में आपके पास अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी थी, इसमें तो ज़्यादा थी, वो आपने गवा दी। एशियन कप आपका सबसे one of the worst performance रहा यहाँ पे, सिर्फ आप एक बार एशियन कप क्वालिफाई कर पाए। सो I think ये पूरा जो पाँच पाँच साल का साइकिल है वो यहाँ पे खत्म होता है एंड igor stimac से अब यहाँ पे हमें मूव ऑन करना चाहिए and this is the right time, क्योंकि आपको तीन यहाँ पे महीने मिल रहे हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर की, जहाँ पे आप नए कोच को यहाँ पे टाइम दे सकते हो कुछ फ्रेंडलीज खिला के, एंड then आपको नेक्स्ट मार्च में यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में आपको एशियन कप क्वालिफायर सब खेलने हैं, जो कि भी इजी नहीं रहने वाला है क्योंकि छः ही स्पॉट बचे हैं। एंड यहाँ पे जिस तरह की टीमें यहाँ पे एशियन कप qualifierss में खेलने वाली है, थाईलैंड, मलेशिया, म्यांमार, लेबनान और ये सब भी यहाँ पे खेलने वाले हैं। So it's not going to be easy. किस तरह से ऑब्वियसली ग्रुप इंडिया को मिलता है उसके ऊपर ज़्यादा डिपेंड करेगा, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं अब नया साइकिल स्टार्ट करने का टाइम आ चुका है। igor stimac ने खुद ने बोला था कि अगर मैं इंडिया को राउंड थ्री में लेके नहीं जाता हूँ then I will resign. And कल यहाँ पे एज एक्सपेक्टेड भाई igor stimac का जो नेचर है तो उन्होंने तो ऑब्वियसली यहाँ पे रेफरी के ऊपर ब्लेम डाला। उन्होंने बोला कि इनजस्टिस इनजस्टिस हुआ मेरे बॉयज़ के साथ, वो एग्री, आई कंप्लीटली एग्री कि इनजस्टिस था वो डिसीजन के चलते, बट ऐसा नहीं है कि अगर आप ओवरऑल लार्जर पिक्चर को देखेंगे तो वही एक डिसीजन ऐसा नहीं कि जिसके चलते इंडिया राउंड थ्री में नहीं गया। देर आर मल्टीपल फैक्टर्स की जहाँ पे आपने खुद ने गलती की है एंड इसीलिए आप राउंड थ्री में नहीं हो। उन्होंने बोला कि पी ओ आई ओ सी आई होता तो इंडिया रेगुलर वर्ल्ड कप खेलता। जब जो चीज़ नहीं है उसके बारे में बार बार बोलने से क्या फ़ायदा है? जब गवर्नमेंट ही अलाउ नहीं कर रही है तो उसी के भरोसे आप यहाँ पे उसी के क्या बोलते कि रंडी रोना रोता रहोगे क्या? आपको उनसे मूव ऑन करना पड़ेगा। जब होगा तब तब कर लेंगे उसके बारे में बात, अभी जब नहीं हो रहा तब क्या कर सकते हैं? सिंपल सी बात वो है। एंड रेफरी का उन्होंने बोला, तो अगर वो कुवैत के सामने भी ये बोलते कि यहाँ पे हम हम थोड़े से लकी रहे कि भाई वो पेनल्टी नहीं दिया गया, तब आप आप फेयर बोलते हैं उनको। जब आपके फेवर में डिसीजन नहीं आए तब आप रेफरी की गलती निकालो, और जब आपके फेवर में डिसीजन आए तब रेफरी की कुछ गलती नहीं। तो that's not the you can say कि स्टैंडर्ड I would say, आपको फिर ऑनेस्ट होना पड़ेगा। एंड उन्होंने ये ये ज़रूर बोला कि भाई कतार को भी अगर ऐसा यहाँ पे uh, क्या बोलते कि रोबरी हुआ होता तो भी मैं बोलता, बट आपने कुवैत के सामने तो नहीं बोला था, तो वही वाली सिनेरियो है। बट ओवरऑल देखिए, nothing against him, but I think overall आपने एक पाँच साल का साइकिल खत्म किया है and you just need to move on now. आपको एक नया कोच लाना पड़ेगा, टीम में भी कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, some of the player needs to drop out, and एक आपको नए यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सिरे से आपका जो नया ऑब्जेक्टिव है चार साल का कि भाई हमको एशियन कप qualifierss कल खेल के हमको एशियन कप क्वालिफाई करना है। एंड यहाँ पे जो नेक्स्ट, क्योंकि अगर आपका एशियन कप क्वालिफाई करके आप यहाँ पे एशियन कप खेलोगे तो उसके बाद जो यहाँ पे नेक्स्ट फीफा साइकिल आएगी उसमें आप यहाँ पे अपने कोच को इनफ टाइम दे, दे चुके होंगे एंड आप फिर उनसे एक ऑब्जेक्टिव सेट कर सकते हो कि भाई हम जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप qualifierss है उसमें हम यहाँ पे बेटर करेंगे। सो, इस तरह से अब आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। लेट्स सी यहाँ पे एएफएफ क्या है इस तरह के हार्श डिसीजन लेने के लिए रेडी है। I think.
वो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड दूसरी चीज़ गाइस, ये हमने यहाँ पे नेशनल टीम की बात कर ली, बट ओवरऑल हम हमको यहाँ पे पता होना चाहिए कि हमारा लेवल क्या है। I think हम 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 अब देखिए कि हमारे प्लेयरों का जो लेवल है, we need to improve lot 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 of things, to be honest guys, we need to improve lot of things. And I think वहाँ पे एआईएफएफ को अब यहाँ पे वो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि रियलाइजेशन होना चाहिए कि इंडियन फुटबॉल में यहाँ पे ड्रास्टिक चेंजेस चाहिए ही चाहिए अगर आप यहाँ पे कुछ भी रिलेवेंट चीज़ें यहाँ पे वर्ल्ड फुटबॉल में करना चाहते हो तो। अदरवाइज यहाँ पे ऐसे ही फ्लूक्स के भरोसे आप बैठे रहोगे कि यहाँ पे हम यहाँ पे जीत जाए, ये कर जाए। आपकी टीम की क्वालिटी आपको बढ़ानी पड़ेगी एंड उसके लिए आपको ग्रास रूट यूथ एंड उसके ऊपर आपको यहाँ पे एआईएफएफ को काम करना पड़ेगा। अगर वो नहीं करोगे तो यहाँ पे next four years, next ten years हम सेम ही डिस्कशन कर रहे होंगे, उसी बीच कहीं ना कहीं फ्लूक से मे बी कभी हम राउंड थ्री भी क्वालिफाई कर जाएंगे, बट आप सस्टेन नहीं कर पाओगे। एक जो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस, वाई ये, ये जो परफॉर्मेंस आपने दी यहाँ पे क्या बोलते हैं कि कतार के सामने जो 25 मिनट आपने अच्छा फुटबॉल खेला, पूरे 90 मिनट में से 25 मिनट जो आपने अच्छा खेला, वो आप लगातार क्यों नहीं कर पा रहे हो? वाई वाई क्यों आप यहाँ पे क्या बोलते हैं कि वो कंसिस्टेंट बेसिस पे नहीं कर कर पा रहे हो? That is the reason कि आपका ओवरऑल यहाँ पे अगर डेवलपमेंट नहीं है, आपके प्लेयरों की उस तरह से यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं है, स्किल सेट नहीं है, then you can you can say कि स्टैंड ए चांस। Because सामने कतार की अंडर ट्वेंटी थ्री टीम थी गाइस, <laughs> वो उसकी कोई बात नहीं कर रहा, सामने अंडर ट्वेंटी थ्री टीम थी और उसके सामने अगर आपके प्लेयर यहाँ पे इस तरह से हाफ रहे और इस तरह से हो रहे, so you need to think about that also. So I think it's a time for AIFF to take a some big decision. उसमें igor stimac का सेकिंग भी होगा ऑब्वियसली, बाकी डिसीजन भी उनको लेने पड़ेंगे। Some player needs to drop out and Igor Stimac has to go. I think this three things has to be happen, otherwise we are in a same vicious cycle. That's what I am thinking guys. Let me know आपका क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Now let's move on to the some other news जो इंडियन फुटबॉल में यहाँ पे आई है। तो भाई Mohun Bagan सुपर जायंट ने अपना जो नेक्स्ट head coach है वो यहाँ पे अपॉइंट कर दिया है and successor of Antonio Habas is Jose Francisco Molina, जिन्होंने भाई एटीके के साथ यहाँ पे 2015-16 सीजन में यहाँ पे टाइटल जीता था। एंड उसी उस टाइम पे भी उन्होंने यहाँ पे एंटोनियो हबास को ही यहाँ पे क्या बोलते कि टेक वो किया था। तो इस बार भी सेम चीज़ हो रही है। वो यहाँ पे इससे पहले स्पेन फुटबॉल फेडरेशन के स्पोर्टिंग डायरेक्टर का भी रोल कर चुके हैं। सो इंडियन फुटबॉल को जानते हैं क्योंकि यहाँ पे आईएसएल के स्टार्टिंग ईयर में वो यहाँ पे एटीके के कोच थे। तो that's interesting appointment from the I would say कि Mohun Bagan super giant. Let's see यहाँ पे किस तरह से वो अपनी टीम बिल्ड करते हैं, क्योंकि नेक्स्ट सीजन आपको एसीएल टू में भी खेलना है। So that's the interesting decision और you can say कि choice from the Mohun Bagan super giant. दूसरी साइड भाई Chennaiyin FC ने एंड ओएन कोयल ने भाई यहाँ पे सरप्राइज किया है एंड Wilmar Jordan को उन्होंने यहाँ पे साइन किया है फ्रॉम पंजाब एफसी, जो कि पहले न्यूज आई थी कि भाई पंजाब एफसी ने यहाँ पे एक अच्छा कॉन्ट्रैक्ट ऑफर किया है Wilmar Jordan को, बट Chennaiyin FC ने यहाँ पे उनसे बेटर कॉन्ट्रैक्ट ऑफर करके उनकी डील यहाँ पे डन कर लिया। तो भाई Chima Chukwu and Wilmar Jordan, I think next season भाई डिफेंडर्स के लिए यहाँ पे भाई नाइटमेयर्स होने वाले हैं, because I think Owen Coyle with that four four two formation and this two up front, I think it is going to be crazy. तो Chennaiyin FC ने भाई यहाँ पे इस I think Owen Coyle is cooking something. I think next season Chennaiyin FC will be the team to watch out for without doubt. I think जिस तरह से वो टीम वो बिल्ड कर रहे हैं, आई थिंक मजा आने वाला है। दूसरी साइड यहाँ पे साउल क्रेस्पो ने यहाँ पे दो सीजन के लिए यहाँ पे ईस्ट बंगाल के साथ कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर लिया है। That's a great to see because he was the crucial player और you can say कि एक एक जो इंपॉर्टेंट रोल आप मिडफील्ड में है वो यहाँ पे वो प्ले करते हैं। रोहित कुमार ने ओडिशा एफसी के साथ यहाँ पे अपना जो ट्रांसफर है वो यहाँ पे डन कर लिया है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी यहाँ पे ओडिशा एफसी की ओर से आ चुका है। So that's the interesting one from the Sergio Lobera and Odisha. And तीसरा यहाँ पे जय गुप्ता, जय गुप्ता ने यहाँ पे भाई uh, क्या बोलते हैं एफसी गोवा के साथ कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन किया है for three more season. So that's the interesting decision because Akash Sangwan भी आ रहे हैं लेफ्ट बैक पे। सो वहाँ पे अगर एक ही पोजीशन पे उनको कंपटीशन मिले, मिलेगा या फिर जय गुप्ता को सेंटर बैक में शिफ्ट होते हैं, that will be interesting to see. So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like, share and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।